Hi friends, Radhe Radhe, welcome है आप सब लोगों का BALAJI ClASSES BY ATUL BAJPAI SIR में। कैसे हैं गाइस आप सब लोग, बढ़िया हैं? जी हाँ, स्टार्ट करें फिर आज की क्लास। तो ओके गाइस, स्टार्ट करते हैं आज की class BALAJI ClASSES BY ATUL BAJPAI SIR में। गाइस हम लोग प्राचीन भारत पूरा खत्म कर चुके थे, आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं मध्यकालीन भारत और ये है आज की मध्यकालीन भारत की पहली क्लास। गाइस आपको क्या करना है, जो हम पढ़ाते जाए, जहाँ इंपॉर्टेंट बताते जाए उसके आप वन लाइनर एक नोट्स बनाते जाइए, ठीक है। कोई डायरी हुआ कैसे, कोई कॉपी लेकर कैसे भी कर सकते हैं। भारत पर अरबों का आक्रमण, तो गाइज हम पढ़ेंगे भारत पर अरबों पर आक्रमण का, महमूद गजनी और मोहम्मद गौरी का। गाइस गाइस डेली होगा पंद्रह मिनट का हमारा वीडियो। तो गाइस आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। गाइस आज की क्लास की कहानी कहाँ शुरू होती है, अरबों का आक्रमण। गाइस अरब भारत में इसलिए आते हैं क्योंकि वो जो है भारत पर अरबों का आक्रमण इसलिए होता है क्योंकि वो धन की लूट के लिए और अपने प्रचार प्रसार के लिए, धर्म के लिए अब भारत पर आक्रमण करते हैं। तो लिखा है महमूद मोहम्मद बिन कासिम, कौन? मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व पर अरबों ने भारत पर पहला सफल आक्रमण किया। गाइस अरबों ने इससे पहले कई आक्रमण किए, मिनिमम कहीं के मिलता है पंद्रह इनके आक्रमण जो थे असफल रहे, लेकिन मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व पर जो आक्रमण किया गया वो सबसे सफल आक्रमण रहा। मोहम्मद बिन कासिम से हमको एक बात सीखने की मिलती है, बताया जा रहा है कि मोहम्मद बिन कासिम सिर्फ सत्रह साल का था। कितनी जगह? सेवनटीन ईयर्स का था जब भारत पर उसने आक्रमण कर दिया और विजय प्राप्त की, सफल आक्रमण कर दिया। आगे बात करें तो मोहम्मद बिन कासिम के बाद लिखा है अरबों ने सिंधु पर सात सौ बारह, अरबों ने कब किया सिंधु पर? सात सौ बारह ईस्वी में विजय पाई, यानी जीत लिया। और अरब आक्रमण के समय सिंधु पर दाहिर का शासन था। किसका था? जब अरबों ने सिंधु पर आक्रमण कर लिया तो उस समय अरब पर दाहिर का शासन चल रहा था। That's all clear. यहाँ से भी थोड़ा सा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं, केवल एक वाला ये वाला पॉइंट ले सकते हैं, मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व पर अरबों पर पहला सफल आक्रमण किया था। आगे चलते हैं महमूद गजनी की बात करते हैं, ठीक है। महमूद गजनी की बात करते हैं। लिखा है तीन सौ बानबे ईसा पूर्व, सॉरी गाइस ईस्वी में, तीन सौ बानबे ईस्वी में अल्पतगीन नामक तुर्क सरदार, कौन था एक जिसका नाम था अल्पतगीन। अब यहाँ से थोड़ा इंपॉर्टेंट बनने वाला, यहाँ पर माइंड कंसंट्रेट करना होगा। इस कौन सा? तीन सौ बानवे में अल्पतगीन नामक तुर्क सरदार गजनी साम्राज्य की स्थापना करता। तो पहला क्वेश्चन पुटअप हो गया कि गजनी साम्राज्य की स्थापना किसने की? अल्पतगीन ने। कब की? तीन सौ बत्तीस, नौ सौ बत्तीस ईस्वी में। कब की? नौ सौ बत्तीस ईस्वी में अल्पतगीन नामक कैसा सरदार था? तुर्क सरदार था, जिसने गजनी साम्राज्य की स्थापना की और कुछ राजधानी क्या बना डाली? गजनी बना डाली। यहाँ से कहानी बैक टू बैक सीखना होगा, समझना होगा, रटना नहीं है, समझना है। हिस्ट्री है, अगर स्टोरी बाई चैन बना के चलेंगे तो अच्छे से समझ में आएगा। प्रथम तुर्क आक्रमण, क्या लिखा है? प्रथम तुर्क आक्रमण के समय पंजाब पर शाही वंश का शासक था। अब गाइस आगे बढ़ रहे हैं, तुर्की कहाँ पहुंच गए हैं? सिंध से पंजाब पहुंच गए और शाही वंश का शासक जयपाल शासन कर रहा था। कौन कर रहा था? जयपाल शासन कर रहा था। कब? जिस समय तुर्कों ने आक्रमण कर दिया। कहाँ? पंजाब में। कहाँ शाही वंश का? पंजाब में।
आगे बात की जाए बगदाद का खलीफा अल कादरी मिल्ला। अब यहाँ से इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा स्टार मारिए और नोट डाउन कीजिए। क्या नोट करना है कि बगदाद का खलीफा कौन था? पहला बात उठी बगदाद का खलीफा कौन था, तो अल कादरी मिल्ला थे। बगदाद के खलीफा कौन थे? अल कादरी मिल्ला थे, जिन्होंने महमूद गजनी के पद को मान्यता दी और उन्हें दो उपाधियां भी दी। पहली कौन दी? यमीन उद्दौला, और दूसरी दी थी यमीन उल मिल्ला। नोट डाउन कीजिए, बगदाद का खलीफा, बगदाद का खलीफा कौन था? बगदाद का खलीफा अल कादरी मिल्लाह ने महमूद गजनी के पद को मान्यता प्रदान करते हुए उसे यमीन उल दौला तथा यमीन उल मिल्लाह की उपाधियां दी थी, दो उपाधियां दी थी। अगला बात करें तो महमूद गजनी, कौन? महमूद गजनी सबसे चर्चित आक्रमण, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसे स्टार मार्कर ब्लैक काले लाल जैसे भी हो मोटे पेन से लिख लीजिए। महमूद गजनी का सबसे चर्चित आक्रमण 1025 ईस्वी सोमनाथ मंदिर पर हुआ था। कब हुआ था? सबसे चर्चित आक्रमण 1025 ईस्वी में कहाँ हुआ था? सोमनाथ में हुआ था। गाइस ये सोमनाथ क्या है, कहाँ है, आइए आपको ले चलते हैं गुजरात, जहाँ स्थित है सोमनाथ मंदिर। चलिए गाइस गुजरात के कराते हैं सोमनाथ मंदिर, जो कि पहली ज्योतिर्लिंग है दर्शन। गाइस बारह ज्योतिर्लिंग है हिंदू धर्म में, तो उसकी पहली ज्योतिर्लिंग है ये सोमनाथ मंदिर, जो कि गुजरात में स्थित है। इसी पर आक्रमण किया था, ठीक है, गजनी ने। क्या यहाँ धन की लूट करने के लिए इस पर आक्रमण किया था, जो दस सौ कब हुआ था गाइस? दस सौ पच्चीस में। आगे चलते हैं थोड़ा सा, क्या है सोमनाथ मंदिर, जरा इसको डिस्कस कर लेते हैं, फिर चलते हैं अपनी बात पर। लिखा है गाइस सोमनाथ मंदिर के विषय में कुछ पॉइंट। सोमनाथ मंदिर भूमंडल पर दक्षिण एशिया स्थित भारतवर्ष के पश्चिम छोर पर गुजरात नामक प्रदेश में। तो क्वेश्चन वन लाइनर ये लिखिए, गुजरात में सोमनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? गुजरात में। गुजरात में सोमनाथ मंदिर स्थित है। गुजरात में आगे लिखा है स्थित अत्यंत प्राचीन व ऐतिहासिक सूर्य मंदिर का नाम है। क्या है? सूर्य मंदिर का नाम है सोमनाथ मंदिर। ये सोमनाथ मंदिर किस मंदिर का नाम है? सूर्य मंदिर का नाम है। यह भारतीय इतिहास तथा हिंदुओं के चुनिंदा और महत्वपूर्ण मंदिरों में से एक है। इसे आज भी भारत के बारह ज्योतिर्लिंगों में सर्वप्रथम ज्योतिर्लिंग के नाम से जाना जाता है। तो पहली ज्योतिर्लिंग पूछिए कहाँ है बारह में से, तो गुजरात में क्या है? सोमनाथ मंदिर। फिर से अगला क्वेश्चन यहाँ से बनाया, कई सारे क्वेश्चन बनाए। गुजरात के सौराष्ट्र क्षेत्र में वेरावल बंदरगाह में स्थित इस मंदिर के बारे में कहा जाता है। अब फिर से यहाँ से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बात क्या पता चली कि वेरावल बंदरगाह भी कहाँ स्थित है? गुजरात में। एक बंदरगाह भी हमने सीख लिया, जियोग्राफी का एक नंबर यहाँ देखो फिक्स कर दिया। क्या क्या वेरावल बंदरगाह में स्थित है। इस बंदर मंदिर मंदिर के बारे में कहा जाता है कि इसका निर्माण स्वयं चंद्रदेव ने कराया। फिर एक पॉइंट कि सोमनाथ मंदिर का निर्माण किसने कराया था? सोमनाथ मंदिर का निर्माण तो चंद्रदेव ने। किसने कराया था? चंद्रदेव ने कराया था, जिसका उल्लेख ऋग्वेद, किस वेद में गाइस? ऋग्वेद में जिसका उल्लेख मिलता है। यहाँ से कम से कम गाइस पांच क्वेश्चन हमने पुटअप कर लिए। पहला, सोमनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? गुजरात में स्थित है। गुजरात के किसी एक जो है बंदर का नाम बताइए, वेरा वेरावल बंदरगाह। इसका निर्माण किसने कराया था? चंद्रदेव ने कराया था। कहाँ मिलता है इसका उल्लेख? ऋग्वेद में मिलता है। ये कौन सी बारह ज्योतिर्लिंग में प्रथम ज्योतिर्लिंग है, ठीक है।
इतने सारे क्वेश्चन। अब फिर से चलते हैं अपनी पुरानी बातों पर। तो कब वो किया था? 1025 ईस्वी में आक्रमण किया था, ठीक है, गजनी ने। कब किया था? 1025 ईस्वी में सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया था। आगे लिखा महमूद गजनी भारत का अंतिम आक्रमण किया था 1027, यानी दो साल बाद जाटों के विरुद्ध किया। किसके विरुद्ध किया था? जाटों के विरुद्ध किया था। ठीक गाइस, आगे चलते हैं। रोज सुबह डेली आठ बजे करंट अफेयर की क्लास देखना मत भूलिएगा, आज कल मिलेगी आपको, ठीक है। डेली करंट अफेयर की क्लास सुबह आठ बजे लाइव जरूर आइएगा। सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला गजनी पहला शासक था। गाइस ये सुल्तान की उपाधि क्या होती है, चलिए आइए आपको इससे भी वो रूबरू करा देते हैं। सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला पहला शासक, बात करते हैं सुल्तान की उपाधि। किसकी उपाधि गाइस? सुल्तान की उपाधि के विषय में देख लेते हैं। सुल्तान की उपाधि धारण करने उपाधि तुर्की शासकों द्वारा प्रारंभ की गई। इसके द्वारा तुर्की शासकों द्वारा सुल्तान की उपाधि प्रारंभ की गई। महमूद गजनी पहला शासक था जिसने सुल्तान की उपाधि धारण की। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट, यहाँ आप स्टार टिक कीजिए। क्या स्टार टिक कीजिए कि सुल्तान के उपाधि धारण करने वाला सबसे पहला शासक क्या था? महमूद गजनी था। आगे उसे यह उपाधि बगदाद के खलीफा से प्राप्त हुई। तो प्राप्त कहाँ से हुई थी, ये भी क्वेश्चन उठ रहता है, बगदाद के खलीफा। अभी अभी हमने बगदाद के खलीफा का नाम भी देखा था, आप रिवाइज करिए तेरे मन में। बाबर ने अपने पैतृक मिर्जा को त्याग दिया। बाबर ने क्या किया? बाबर का पैतृक क्या था? मिर्जा था, उपनाम मिर्जा था, लेकिन उसे त्याग दिया। त्याग करके सर्वप्रथम सुल्तान की परंपरा को तोड़कर अपने को बादशाह घोषित किया। फिर इसके बाद सलीम होता है ना, अकबर बादशाह होता है, बाबर बादशाह होता है। तो ये भी क्वेश्चन यहाँ से एक और क्वेश्चन हमको मिल गया कि बाबर ने अपने पैतृक मिर्जा, कौन किसके? बाबर ने अपने पैतृक मिर्जा का पद त्याग करके सर्वप्रथम सुल्तान की परंपरा को तोड़कर अपने को बादशाह घोषित कर दिया। ठीक है, सुल्तान की उपाधि कहाँ से मिली? तुर्की से मिली। पहला सुल्तान उपाधि धारण करने वाला कौन था? सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला पहला गजनी था। आगे बात करें तो अलबरूनी, फिरदौसी, उल्बी, फारूकी ये गजनी के दरबार में थे। इन सब के नाम गाइड आपको इंपॉर्टेंट है, इसलिए इंपॉर्टेंट बहुत शॉर्ट नोट्स लाई गई, इसलिए इसको तो गाइस आपको रिवीजन करना ही होगा। बात करें महमूद गजनी की, बात पहुंचते हैं बात गोरी पर। गोरी भी गाइस, गोरी के विषय में गोरी से बहुत सारे पॉइंट है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। गोरी की बात करें तो मोहम्मद गोरी, गोरी का कोई पुत्र नहीं था, गोरी का कोई पुत्र नहीं था। वह अपने गुलामों के पुत्रों की भांति रहता था। कैसे रहता था? गुलामों के पुत्रों की भांति रहता था। मोहम्मद गौरी सिक्के पर एक तरफ, मोहम्मद गौरी के जो सिक्के थे ये इंपॉर्टेंट स्टार मार्क नोट डाउन किए। मोहम्मद गौरी के सिक्के पर एक तरफ देवी लक्ष्मी का चित्र और दूसरी तरफ कमल लिखा था। क्या लिखा था? कमल और देवी लक्ष्मी का चित्र था। गाइस सुल्तान के उपाधि के विषय में हमने देख लिया, आगे चलते हैं। ख्वाजा, यहाँ से ये सारे नाम इंपॉर्टेंट नोट डाउन कर लीजिए। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती और मोहम्मद गौरी के साथ भारत आया था। क्या किया था? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, जिसका नाम था मोइनुद्दीन चिश्ती, मोहम्मद गौरी के साथ आया। भाई मोइनुद्दीन चिश्ती का नाम आगे बहुत बार आएगा, गौरी का भी आएगा, इसलिए इंपॉर्टेंट लोगों को नोट डाउन के लिए। ये जो युद्ध है इनको हम कह सकते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट का भी इंपॉर्टेंट। इसे क्या कहते हैं?
इंपॉर्टेंट का भी important, most important, most important कह सकते हैं। ठीक गाइस, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट तराइन का पहला प्रथम युद्ध, पहले युद्ध, फिर वर्ष, फिर पक्ष और कौन जीता विजय। तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे गौरी प्लस पृथ्वी के बीच और पृथ्वीराज जीत गया। गौरी और पृथ्वी के बीच हुआ तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे, most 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 important Tarain का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे गौरी प्लस पृथ्वी और पृथ्वी विजय झक्कास। तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बानवे गौरी प्रथ पृथ्वी, अब की बार गौरी झक्कास जीत गई। लेकिन तृतीय युद्ध चंदावर का युद्ध हुआ, चंदावर का ग्यारह सौ चौरानबे में गौरी और जयचंद के बीच गौरी फिर से झक्कास और वो जीत गई। इससे यह चीज़ पता चली कि गौरी पहली बार पृथ्वीराज से पिता इनके प्रथम युद्ध में हारी थी, बाकी दोनों युद्ध गौरी जीती थी। पहले युद्ध में पृथ्वीराज जीता, दूसरे में पृथ्वीराज हारा और तीसरे में जयचंद हारा, गौरी दोनों युद्ध जीत गई। तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे, गाइस यहाँ रिवाइज करेंगे हम लोग, हम यहाँ इसलिए बनाए हैं ग्यारह। तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे कब हुआ? ग्यारह सौ इक्यानवे। तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ बानवे, कौन जीता? तराइन के प्रथम युद्ध में कौन जीता? पृथ्वी। कौन जीती? पृथ्वी। दूसरे में गौरी। चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे, कौन? ग्यारह सौ चौरानवे जिसमें जिसमें कौन जीता? जयचंद जीता। ठीक है तो आपने हमारी वीडियो देखा, अगर आपको अच्छा लगा हो, मेरा डेडिकेशन पढ़ाने का तरीका अच्छा लगा हो, मैंने पढ़ाया, तो एक बार मेरे चैनल को लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करके बेल आइकन सब्सक्राइब करके गाइज आप एक एक प्रॉब्लम करते हैं, बेल आइकन दबाना भूल जाते हैं, लाइक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन जोर दबा दिया अगर आपको पढ़ाने का मैं तरीका अच्छा लगा। मिलते हैं अगली क्लास में। मॉर्निंग का करंट अफेयर शो देखना मत भूलिएगा सुबह आठ बजे। ठीक, मिलते हैं कल की क्लास में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत। ठीक है, थैंक्स फॉर क्लास। तो मिलते हैं गाइज नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए आप देखते रहिए, बने रहिए BALAJI ClASSES BY BAJPAI SIR में। डेली मिलेगा करंट अफेयर शो सुबह आठ बजे, करंट अफेयर शो में आना मत भूलिएगा। ठीक है गाइज।